अभी अभी एक निकल के एक बड़ी खबर अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान में लगातार ब्लास्ट पे ब्लास्ट होते जा रहे हैं। जी हाँ, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भी इसकी आशंका पिछले 24 घंटे पहले ही जताई थी कि अभी भी काबुल के एयरपोर्ट के आसपास के इलाकों में भी भी बम ब्लास्ट हो सकते हैं। और फाइनली अभी अभी एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, काबुल में एक और धमाका हुआ है। जी हाँ, बताया जा रहा है कि रॉकेट से जो ये धमाका हुआ है, बहुत ही ज़्यादा धुआं देखने को मिला है, लेकिन अभी तक स्पष्ट रूप से बताया नहीं जा पा रहा है, क्योंकि अभी तक अफगान मीडिया में जो खबरें निकल के आ रही है उसी के हवाला देते हुए बताया जा रहा है कि अफगानिस्तान Kabul Airport के पास में ही जो है एक बड़ा धमाका हुआ है, लेकिन इस धमाके में कितने लोगों के हताहत होने की खबर है इसकी पुष्टि अभी तक नहीं हुआ है। बताया जा रहा है Kabul Airport के पास धमाका हुआ और घर पर रॉकेट से हमला किया गया और भारी नुकसान की आशंका बताई जा रही है। यहां तक कि जो है पहले से चेतावनी दे दी गई है कि आसपास के इलाकों को पूरी तरह से खाली कर दिया जाए, क्योंकि Kabul Airport के कई इलाकों को जो है घेर लिया गया है आतंकवादियों के द्वारा, और कितने सारे आतंकवादी इसकी जानकारी अभी तक नहीं मिली है। मिलेंगे अपने अगले वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ।